नमस्कार दोस्तों, मैं रणवीर सिंह स्वागत करता हूं फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार RamBa Classes में। तो दोस्तों, हम लोग जैसा कि एनालिसिस के आधार पर हम लोगों ने और ये तय किया है जो जो टॉपिक, वैसे कुछ ही चुनिंदा टॉपिक हैं जीके जीएस में। देखिए ssc gd के संदर्भ में चर्चा हो रही है, बाकी सभी एग्जाम के लिए तो महत्वपूर्ण है। अभी ssc gd का जो है पेपर चल रहा है, उसके संदर्भ में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। तो ये जो जो टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो कई बार रिपीट हर रोज जो जहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, उन टॉपिक्स को मैं कवर करता रहूँगा। तो आप लोग वीडियो का एनालिसिस जो आप देख रहे हैं ssc gd का पेपर हो रहा है उसका भी एनालिसिस देखते चलिए, और साथ साथ में जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे उस पर भी हम लोग चर्चा करते चलेंगे, जिसमें लगातार पेपर के एनालिसिस के उपरांत ये समझ में आया कि खेल से शब्दावली जो, जो संबंधित हैं, खेलों के शब्दावलियों से, वहां से क्वेश्चन हर बार उठा रहा है, ठीक। और एक एक टॉपिक खत्म कर लेंगे, हैं, उसमें सभी शामिल हो जाएंगे। खेलों से संबंधित शब्दावलियां हैं, ट्रॉफियां हैं, और बाकी नृत्य प्रवर्तक है ना, जो भी आर्ट एंड कल्चर से संबंधित जहां से हर बार क्वेश्चन बन रहा है उन सबको हम लोग कवर करेंगे। कुछ ही टॉपिक हैं जिनको आप कवर करके आसानी से स्मार्ट तरीके से अपना सिलेक्शन करा सकते हैं, तय कर सकते हैं, एक अपनी एक और सीट को लेने में जो है आप सक्षम हो सकते हैं। तो उसके तहत बाकी सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। तो लगातार ट्रेंड देख करके हम लोगों ने सोचा कि इसको पहले कवर करते हैं, उसके बाद आगे जो भी चीज़ें होंगी उसको कवर करते चलेंगे। तो ssc gd के एस्पिरेंट्स जिनका अभी एग्जाम होना है आगे वो भी देखें, और बाकी किसी भी एग्जाम के लिए आप अपेयर होना चाह रहे हैं तो क्वेश्चन बन रहा है ना। आजकल तो क्वेश्चन ये भी बनने लगा है कि लॉन्ग ऑन और आ, क्या बोलते हैं उसे, मिड ऑफ के बीच की जो आ, होता है उसे हम क्या कहते हैं, है ना, तो कौन सा होता है, कवर ड्राइव है, तो कवर ड्राइव से क्वेश्चन आया था, इस तरीके का भी दे रहा है। तो इसका मतलब है कि आपको कम से कम इसको तो अच्छे से कवर कर लीजिए। ध्यान से सुनिए, छोटा सा टॉपिक है, है ना, ध्यान से सुनिए, एक से दो बार रिपीट कर लीजिए और आराम से एग्जाम में जाइए, आपका क्वेश्चन जो है कहीं ना कहीं ये तैयार हो जाएगा। क्रिकेट से संबंधित पहले शब्द को हम लोग लेते हैं, क्योंकि भारत में क्रिकेट क्या है, क्रिकेट एक पूजा है, है ना, जिसमें से बहुत सारे शब्दावलियों के बारे में आप जानते हैं। जैसे मिडेन मेडन मेडन ओवर होता है, मतलब जिसमें कोई रन ना बने, वो जानते हैं आप लोग। गली गली होता है, मतलब जहां से गली से निकाल देते चार रन फल, फलाना ढिमाका। बीमर, गुगली, डकवर्थ लुईस नियम, ये डकवर्थ लुईस नियम वही नियम है जब मैच ड्रॉ होता है या बारिश हो गई फलाना ढिमाका, जो उसको आ, मार्च करके, मतलब हमारी भाषा में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की भाषा में ये नॉर्मलाइजेशन है, ठीक, समझ गए। तो डकवर्थ लुईस नियम, लेग बाई का उस पर बल्ले पे न लगने के बाद भी जो रन वगैरह मिलता है, तो leg bye, hit wicket, hit wicket मतलब जो अपने बल्ले से पैर से लग गया विकेट पे ही आउट हो गए। फॉलो ऑन, टेस्ट में इसकी शब्दावली सुनते रहिए क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, फॉलो ऑन के लिए बुला लेते हैं टेस्ट में।
Beehive, body line, aces, flight, rubber, swing, है ना, स्विंग, यॉर्कर, ये सब शब्दावलियां हैं जो किससे संबंधित हैं, क्रिकेट से। क्लियर। उसके उपरांत हॉकी में हम देखेंगे ड्रिबल, ट्रैपिंग। अब ये क्रिकेट में काफ़ी कुछ चीज़ें आप जानते हैं, लेकिन कई कई सारी चीज़ें देखनी है, सीखनी है, उसके अलावा बाकियों में ज़्यादा मेहनत करनी है आपको। तो हॉकी में फिर से देखिए dribble, trapping, off side, free hit, push in, forward, carry, deck, back check, है ना, ये सब किससे संबंधित है, हॉकी से। फुटबॉल में back heel, futsal, red card, उसके बाद इन स्विंगर, है ना, फुटबॉल में इन स्विंगर होता है, और इन स्विंग आउट स्विंग क्रिकेट में भी होती है। स्विंग मतलब ये जो स्विंग था, तो इन आउट वो अलग बात है, इन स्विंगर है यहाँ पे। सडन डेथ स्ट्राइकर, ये क्या हो जाएगा, फुटबॉल से संबंधित शब्दावली है। उसके उपरांत बैडमिंटन से अगर हम देखेंगे तो लोआब होता है, let, drive, drop, lob, birdie, flick, rally, smash, ये सब शब्दावलियां हैं <coughs> बैडमिंटन से। बेसबॉल से ace, home run, pitcher, bunting, ये सब बटिंग है ना, ये सब संबंधित है बेसबॉल से। फिर से ace, home run, pitcher, bunting. उसके बाद बिलियर्ड से संबंधित बाक, क्यू, एंगल्ड, क्रोच, ये सब शब्दावलियां हैं बिलियर्ड से। देखिए ये आसान टॉपिक तो नहीं है, क्लियर है ना, तो बिल्कुल सुनिए ध्यानपूर्वक, एक से दो बार नोट्स बनाने, नोट्स बना लीजिए, एक से दो बार तीन बार इसको रिवाइज जरूर कर लीजिए, क्वेश्चन बन रहा है, है ना। और जीडी के संदर्भ में जो भी क्वेश्चन अभी लगातार बनते जाएंगे उनसे संबंधित टॉपिक को मैं लेके आता रहूंगा, उसको ध्यान देते रहिएगा। मुक्केबाजी, jab, seconds out, habit punch, hook, clinch, ठीक है ना, ये मुक्केबाज में है, है ना। Jab, second out, seconds out, habit punch, वो तो आसान है, हुक, हुक मारते हैं, फिर क्लिंच। उसके बाद ब्रिज में, ब्रिज से anchorage, arch, abutment, balustrade, beam, ये संबंधित किससे है, ब्रिज से, है ना, anchorage, arch, abutment, balustrade, beam, ठीक। बाकी बस छोटा सा और है। उसके बाद हम बात करेंगे शतरंज। शतरंज में होता है castle, gambit, pawn files, PC, pieces, ग्रैंडिक, लुफ्ट, पिन। ये किससे संबंधित है भाई, शतरंज से, ग्रैंड मास्टर जिसमें। गोल्फ में हम देखते हैं बर्डी होता है, बोजी, ईगल, डिवोट, किसी किसी, अ, खेलों में कॉमन चीजें आएंगी। टेबल टेनिस में क्या होगा, स्पिन होता है, लेट होता है, ड्रॉप होता है, ड्यूस होता है, चाप, डिप और ड्यूडल्स, है ना, ये ध्यान रखेंगे।
टेनिस, लॉन टेनिस होता है जो उसमें, या टेबल टेनिस है या लॉन टेनिस है। टेनिस में पासिंग शॉट होता है, set, advantage, volley, smash, slice, ठीक, ये होता है टेनिस से संबंधित। वॉलीबॉल में हम देखेंगे अटैक हिट होता है, बैक जोन होता है, लिबेरा होता है, लिबेरो होता है, ब्लॉकिंग, रोटेशन, बुरअर, है ना। कुश्ती से संबंधित, कुश्ती से संबंधित शब्दावलियों में half national nelons, free style, free style कुश्ती मतलब normal, heave, hold sagger, angel, arm drag, ठीक है ना, ये कुश्ती से है। Half नेसल nelons, free style, heave, hold sagger, angel, arm drag. निशानेबाजी से संबंधित होता है टारगेट, बुलसाई, कई बार ये पूछा है, बुलसाई मूवी भी बनी है। बुलसाई मतलब जो सांड की आंख कहते हैं ना, जो ऐसे गोल गोल से होता है, जो बिल्कुल बीच में ऐसे आप देखेंगे पीला रहेगा, हरा रहेगा, है ना, मतलब पीला बीच में रहता है, उसके बाद लाल, लाल के बीच में, लाल के बीच में जो एकदम से काला वाला होता है उसे हम कहते हैं बुल्स आई, ठीक है ना। तो बुल्स आई उसमें पूरे नंबर एकदम अच्छे मिलते हैं, दस अंक जो होते हैं। जूडो पॉइंट हालांकि लाल में ही मिल जाता है दस अंक। क्यूडो वेन ये संबंधित है निशानेबाजी से। टारगेट, बुल्सआई, जूडो पॉइंट और क्यूडो वेन, ये सब शब्दावलियां थी जो काफी महत्वपूर्ण था ये टॉपिक आपके ssc gd के लिए, ठीक है ना। तो ssc gd में आमतौर पे ये क्वेश्चन हर रोज बन के आ रहा है, है ना। जो जो क्वेश्चन बन के आएंगे जिस टॉपिक से उनको हम लोग कवर करते चलेंगे। तो आपका ये काम है कि आपको एनालिसिस को लगातार जो भी, अ, एनालिसिस आपको अवेलेबल होते रहेंगे मैं देता रहूँगा, आप देखते रहिए। और महत्वपूर्ण टॉपिक को भी आपको कवर करना है, मैं लगातार आपको वीडियो देता रहूँगा, ठीक है ना। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, अ, बेल आइकन को प्रेस करना होगा, जिससे आप चैनल से जुड़े रहेंगे, जब भी वीडियोज अपलोड होंगे आपको नोटिफिकेशन भी मिल सकेगा सबसे पहले, ठीक है ना। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। टॉपिक आसान तो नहीं था, इसको एक से दो बार जरूर रिपीट करिए। फिलहाल के लिए इसमें इतना ही, और जिसका आजकल में लगातार एग्जाम है उसके लिए बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।